नमस्कार दोस्तों, मैं हूं गौरव और आप देख रहे हैं Market Report. आइए बात करते हैं Natural Gas MCX की। दोस्तों, अभी आपकी स्क्रीन के सामने Natural Gas MCX का चार्ट है, जिसमें मैंने पाँच मिनट के टाइम फ्रेम को लगाया हुआ है और इसमें जिस तरीके की मूवमेंट लास्ट ट्रेडिंग सेशन में रही और पिछले पूरे हफ्ते हमने जिस तरीके का एक ट्रेंड देखा है Natural Gas में, उसे देखते हुए हम ये समझने की कोशिश करेंगे कि आने वाले टाइम में, आने वाले सेशन में कौन से प्राइस लेवल हमारे लिए सपोर्ट और रेजिस्टेंस का काम कर सकते हैं और उन्हें देखते हुए हमारा आगे का क्या व्यू है, क्या हमें बाइंग करनी चाहिए, सेलिंग करनी चाहिए या थोड़ा सा वेट करना चाहिए किसी भी ट्रेड में एंटर करने से पहले। तो आइए शुरू करते हैं पाँच मिनट के टाइम फ्रेम पे Natural Gas MCX का चार्ट। दोस्तों, थर्सडे को इन्वेंट्री आई थी, मार्केट ने एक डिप लिया था और उसके बाद एक थोड़ा अपसाइड रिकवरी दिखा के मार्केट क्लोज हो गया था यहाँ पर। उसके बाद मार्केट ने एक गैप डाउन ओपनिंग के साथ अपनी शुरुआत करी। शुरुआत में मार्केट ने प्राइसेस में सिर्फ कंसोलिडेशन दिखाया, थोड़ी सी अपसाइड मूवमेंट इसमें आने लग गई, प्राइसेस थोड़ा सा ऊपर गए, ऊपर सस्टेन नहीं कर पाए मार्केट और वहाँ से एक सेलिंग और प्राइसेस जो थे वो बिल्कुल अपने लोएस्ट पॉइंट पे आके क्लोज हो गए। इसमें दो तीन चीज़ें ध्यान देने वाली हैं। पहली चीज़ के मार्केट में रेंज कुछ ज़्यादा बड़ी नहीं थी, एक साइडवेज ट्रेंड रहा है और आ, मार्केट में जो डायरेक्शन है, जो ट्रेंड है वो अभी नीचे की तरफ ही है, ऊपर में स्ट्रेंथ नहीं दिखा पाया मार्केट, साइडवेज ट्रेंड है। लेवल्स अभी ऊपर में एक सेलिंग प्रेशर इंडिकेट कर रहे हैं। देखते हैं अभी आगे का क्या व्यू रहता है, कैसा कैसा रहता है। इसमें कुछ चीज़ें हैं जो अभी हम आगे डिस्कस करेंगे, तो उसके लिए पहले चलते हैं हम पंद्रह मिनट के टाइम फ्रेम पे, वहाँ देखते हैं कि क्या व्यू हमें नज़र आ रहा है। दोस्तों, यहाँ पर अगर हम बात करें, मार्केट में एक स्ट्रेंथ थोड़ी सी, वहाँ से करेक्शन, करेक्शन थोड़ी सी और ज़्यादा हुई, यहाँ से मार्केट में और करेक्शन। एक चीज़ और, जो थर्सडे को जो इन्वेंट्री आई थी उसमें मार्केट ने एक लो टच किया था, उसके पास मार्केट ने अपनी क्लोजिंग दिखाई है पर उसे ब्रेक नहीं किया, ऊपर भी नहीं आ पाया मार्केट, तो बिल्कुल साइडवेज ट्रेंड है। इसमें आप आ, मतलब ये इंट्राडे में साइडवेज है। ओवरऑल अगर आप देखें तो मार्केट का नीचे क्लोज होना यही इंडिकेट कर रहा है कि मार्केट में Natural Gas के प्राइसेस में अभी जो सेलिंग है वो अभी कंटिन्यू है, प्राइसेस जो है वो और ज़्यादा नीचे जा सकते हैं। देखिए, आपने मेरा लास्ट वीडियो देखा होगा अगर Natural Gas का, उसमें मैंने आपको एक ही चीज़ बताई थी कि Natural Gas में मुझे ऐसा लगता है कि नीचे से मार्केट रिकवर करना शुरू कर सकता है, पर जब तक चार्ट इंडिकेट नहीं करेंगे तब तक उस चीज़ के लिए किसी ट्रेड में एंटर करना कि हम बाइंग में आ जाएं, वो चीज़ गलत है। जब तक चार्ट सेलिंग इंडिकेट कर रहे हैं, सेलिंग में ही रहना चाहिए और बाइंग बिल्कुल अवॉइड करें। यहाँ पर जो वीकली क्लोजिंग हुई है वो अपने लोएस्ट पॉइंट के आसपास हुई है। देखिए लोएस्ट पॉइंट ही ये था, क्लोजिंग लगभग यहाँ पर हुई है, उससे जस्ट ऊपर। सेलिंग प्रेशर पूरे टाइम बना रहा, मार्केट ने नीचे क्लोजिंग करी। ये सारी चीज़ें इंडिकेट कर रही हैं कि सेलिंग प्रेशर अभी बना हुआ है। और मैंने आपको एक चीज़ और कही थी कि कहीं ना कहीं बस आप इतना ज़रूर कर सकते हैं कि प्राइसेस में मतलब Natural Gas के ट्रेड को आप कैरी ना करें, ठीक है। तो थोड़ा सा अगर कैरी नहीं किया तो भी ठीक है, और कैरी अगर करा हुआ हो और शॉर्ट पोजीशन में हो तो थोड़ा सा बेटर रह सकता है। मतलब देखिए वीकली ओपनिंग होगी, मार्केट कहीं भी ओपन हो सकता है, कुछ बहुत ज़्यादा स्पेसिफिक इसने चार्ट फॉर्मेशन नहीं बनाया कि सेलिंग जो है वो बहुत ज़्यादा तेज़ है, प्राइसेस नीचे। हो सकता है एक स्मॉल गैप अप ओपनिंग के साथ मार्केट खुले और फिर एक सेलिंग प्रेशर फिर से स्टार्ट हो जाए इसमें, पर जो थोड़ा सा आ, सही रहेगा, जिसकी प्रोबेबिलिटी ज़्यादा है, सेफ है, वो सेलिंग की है। अगर आपने शॉर्ट सेलिंग में पोजीशन को कैरी किया है तो थोड़ा सा ज़्यादा ठीक है, लॉन्ग पोजीशन को कैरी किया है तो मैं समझता हूँ कि थोड़ा सा ज़्यादा रिस्की है। मार्केट नीचे है तो नीचे में कहीं भी ओपन हो सकता है। थोड़ा सा और आगे चलते हैं एक बार एक घंटे के टाइम फ्रेम पे, वहाँ देखते हैं कि क्या व्यू नज़र आ रहा है। यहाँ पर हमने देखा मार्केट में थोड़ी तेज़ी और तेज़ी, प्राइसेस काफ़ी ऊपर तक गए, वहाँ से जो सेलिंग हुई है स्टार्ट, उसमें कंसोलिडेशन और ये धीरे धीरे नीचे का व्यू 197। यहाँ पर मैंने आपको एक ही चीज़ बताई थी कि 200 के नीचे प्राइसेस आ चुके हैं, सस्टेन कर चुके हैं, तो वो एक काफ़ी बड़ा इंडिकेशन है कि Natural Gas के प्राइसेस में एक सेलिंग प्रेशर जो है वो बना रहेगा, अब आगे के लिए बना रहेगा। देखिए मुझे नहीं पता मेरे वीडियोस आपके लिए कितने हेल्पफुल हैं कितने नहीं हैं, पर एक चीज़ मैं ज़रूर आपको कहना चाहता हूँ कि अगर आपको थोड़ा बहुत भी अगर ट्रेंड क्लियर है ना, तो आपके एटलीस्ट 80% ट्रेड्स सही डायरेक्शन में आपके जाएंगे, आप लॉस करने से बच जाएंगे। इसी का एग्जांपल ले लेते हैं एक बार कि ट्रेंड अगर हमें ये लग रहा है कि नीचे का है और हम अगर ट्रेंड नहीं हमें पता होता और हम लॉन्ग पोजीशन ले रहे हैं, और हो सकता है कि जिसके बहुत ज़्यादा चांसेस बन जाते हैं, आपने अगर लास्ट ट्रेडिंग डे पर ही आपने 200 पर ही अगर कोई परचेज कर लिया इसकी क्वांटिटी और मार्केट नीचे आ गया, तो मैं आपको बता रहा हूँ कि 90% ट्रेडर्स ऐसे होते हैं जो थोड़ा सा नीचे आने पर पोजीशन को कैरी करते हैं लॉस में, कि क्योंकि ट्रेंड क्लियर नहीं है। चार्ट्स को देख के ये चीज़ हमें काफ़ी ज़्यादा समझ में आ जाती है कि ट्रेंड क्या है, नीचे है, ऊपर है, साइडवेज है, किस तरीके से हमें ट्रेड करना है, कौन से लेवल्स हैं, बहुत सारी चीज़ें में हम हमारे लिए हेल्पफुल होते हैं।
तो सबसे ये पहली चीज़ है जो हमें पता होनी चाहिए ट्रेड में एंटर करने से पहले कि हमें प्लस में ट्रेड लेना है, माइनस में लेना है, या फिर थोड़ा सा अभी बाहर रहना है, वेट करना है, किसी सही लेवल का ब्रेकआउट होता है, ब्रेकडाउन होता है, तो वहाँ पर ये चीज़ें हेल्पफुल हैं। थोड़ा सा और आगे चलते हैं एक बार चार घंटे के टाइम फ्रेम पे, वहाँ देखते हैं क्या व्यू नज़र आ रहा है। यहाँ पर अगर हम देखें मार्केट ऊपर नीचे, फिर ऊपर, फिर नीचे, फिर ऊपर, और उसके बाद जिगजैग पैटर्न बिल्कुल, फिर और ज़्यादा ऊपर, और वहाँ से मार्केट में एक अच्छी सेलिंग अभी तक हमें देखने को मिल रही है। करंट प्राइस है 197, ठीक है। अब इसमें जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है, बिल्कुल आपके सामने, आप भी शायद नोट कर रहे होंगे, ये एक सपोर्ट लाइन है जिसके नीचे मार्केट ट्रेड कर रहा है, और तीन चार कैंडल्स ऐसी हैं जो इसके नीचे क्लोजिंग शो कर चुकी हैं, तो काफ़ी इंपॉर्टेंट साइन है ये। कुछ अगर रिकवरी आती है, मतलब मान लेते हैं कि 203.5 का लेवल अगर आपको इंट्राडे में कुछ मिलता है, तो वहाँ पर भी आप बाइंग ना करें। मार्केट में एक सेलिंग प्रेशर जो है वो बना हुआ है और वो बना रहने के चांसेस काफ़ी ज़्यादा बढ़ते जा रहे हैं, ठीक है। थोड़ा सा और आगे चलते हैं, एक बार डेली चार्ट्स पर देखते हैं क्या व्यू नज़र आ रहा है। डेली चार्ट्स पर अगर हम देखें, sideways trend, completely sideways consolidation, उसके बाद मार्केट में अपसाइड, डाउन साइड, फिर एक स्ट्रॉन्ग अपसाइड, फिर इस तरीके से नीचे और ये जिगजैग पैटर्न, फिर ऊपर से अभी करंटली नीचे आता हुआ। डेली चार्ट्स पर अगर आप देखें तो ये एक डाउनफॉल था, थोड़ा सा मार्केट ने कंसोलिडेट किया है यहाँ पर, फिर उस डाउनफॉल को मार्केट कंटिन्यू करने की कोशिश कर रहा है, जिसमें ये सपोर्ट बेस जो था ये मार्केट ने ब्रेक कर दिया है। ये इंपॉर्टेंट साइन है, मैं आपको बार-बार ये चीज़ इसलिए बता रहा हूँ। अगर आपकी लॉन्ग पोजीशन है, देखिए आप रिस्क में ज़्यादा हैं, जिनकी वैसे जो ट्रेडर है वो रिस्क में हमेशा है, पर थोड़ी सी प्रोबेबिलिटी किसकी ज़्यादा है रिस्क की, वो हम थोड़ा सा डिस्कस करते हैं। तो यही एनालिसिस का मतलब सिर्फ यही है कि पॉसिबिलिटीज़ क्या लग रही हैं कि मार्केट ज़्यादा ऊपर जाने के चांसेस ज़्यादा हैं, नीचे जाने के चांसेस ज़्यादा हैं, तो उन्हीं को हम डिस्कस करते हैं। अ, हो सकता है कि 99 ट्रेडर्स ये सोच रहे हो कि मार्केट नीचे जाएगा, पर मार्केट एक परसेंट ऊपर अगर चला गया तो वो सही हो सकता है, और एनालिसिस इनका उस टाइम ठीक रहा हो तो ऊपर भी जा सकता है। ऐसा नहीं है कि ऊपर नहीं जा सकता, ऊपर भी जा सकता है, पर उसके चांसेस अभी को देखते हुए हमारे सामने जो टूल है वो यही है कि मार्केट में चार्ट्स किस तरीके की फॉर्मेशन ले रहे हैं, तो उसी को देखते हुए मार्केट में हम ये डिसाइड करते हैं या ये एनालिसिस करते हैं अपना कि मार्केट में आगे की प्रेडिक्शन क्या है, मार्केट ऊपर जाएगा नीचे जाएगा, और हमें उसको देखते हुए क्या ट्रेड लेना चाहिए। ये थोड़ा सा एक आ, कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो इसमें हमें थोड़ा ध्यान देने की ज़रूरत है, ठीक है। तो कम्प्लीटली एक डाउन ट्रेंड हमें नज़र आ रहा है यहाँ पर। ये चीज़ें मैं बार-बार इस पर इसलिए फोकस करता हूँ।
आप अगर अपने ऊपर ध्यान देंगे ना कि आपको कितना ऐसा लग रहा है कि इन चीज़ों को आप ट्रेडिंग में एग्जीक्यूट भी कर रहे हैं कि वाकई में क्या आप ट्रेंड का ध्यान रखते हैं कोई ट्रेड लेते लेते टाइम, या आप सिर्फ उस टाइम मार्केट की फ्लक्चुएशन एकदम से ऊपर जाने लगा तो आपने बाइंग कर ली, एकदम से नीचे जाने लगा तो आपने सेलिंग कर ली और आप कहीं ट्रेड पे फंस जाते हैं। मैं इसलिए कह रहा हूँ मार्केट में अगर डाउन ट्रेंड अगर अगर आपको दिख रहा है और मार्केट एकदम से ऊपर जाने लगा तो वेट कीजिए किसी पर्टिकुलर लेवल का। वो लेवल कौन से हैं वो भी हम डिस्कस करते हैं डेली। तो यही सब छोटी छोटी चीज़ें हैं जो आपको ध्यान में रखनी है। एक बार वीकली चार्ट्स और देख लेते हैं, कुछ इंपॉर्टेंट हमें नज़र आ सकता है उसमें। यहाँ पर अगर हम देखें सेलिंग, सेलिंग, ये कंसोलिडेशन पार्ट, अपसाइड, यहाँ कंसोलिडेशन, यहाँ ऊपर से फिर नीचे आता हुआ। देखिए यहाँ पर आ, बहुत क्लियर तो सारी चीज़ें नज़र नहीं आ रही, पर एक इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि जो इसकी क्लोजिंग है वो बिल्कुल नीचे हुई है यहाँ पर। दूसरी इंपॉर्टेंट चीज़, यहाँ इसका एक हाई लगा था, उस हाई को ब्रेक करने की यहाँ पर मार्केट ने कोशिश करी थी, थोड़ा सा और ऊपर जाता तो एक फ्रेश हाई लगाने की कोशिश होती, वो हो नहीं पाया और मार्केट ने एक नीचे के लिए एक टर्न ले रखा है जिसमें 200 के नीचे मार्केट सस्टेन कर रहा है। तो नेक्स्ट वीक भी आ, एक सेलिंग प्रेशर हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं और मार्केट के नीचे जाने के चांसेस ज़्यादा लग रहे हैं। आइए वापस चलते हैं हम एक घंटे के टाइम फ्रेम पे, उन लेवल्स को अब हम डिस्कस करते हैं जो हमारे लिए अब इम्पोर्टेंट हो सकते हैं। सबसे पहला और सबसे पास का लेवल जो है वो एक इंपॉर्टेंट लेवल है 200, एग्जैक्ट 200। इसके ऊपर जैसी मार्केट आएगा तो मार्केट में इंट्राडे में थोड़ा सा कंसोलिडेशन फेज को मार्केट सपोर्ट कर सकता है। ठीक है, 200, 200.10 पे आते ही मार्केट एक कंसोलिडेशन फेज को थोड़ा सपोर्ट करना शुरू कर देगा। इसके ऊपर जो प्राइस है जो थोड़ी सी स्ट्रेंथ ला सकता है मार्केट में वो है 204.20। इसके ऊपर अगर मार्केट आता है तो इसमें थोड़ी सी जो स्ट्रेंथ है इंट्राडे के लिए हम वो देख सकते हैं। 204.20 के ऊपर हो सकता है 6 7 के आसपास तक भी मार्केट जाए, 8 तक भी जा सकता है। उसके बाद जो प्राइस है वो सबसे इंपॉर्टेंट है। देखिए काफ़ी पास पास है और अभी जिस तरीके का ट्रेंड चल रहा है इसमें इसका टच होना 204.20 का टच होना वो मुश्किल है, काफ़ी ज़्यादा मुश्किल नहीं। काफ़ी ज़्यादा मुश्किल कौन सा कौन सा लेवल है? 212। ये रिवर्सल का प्राइस है, आप ध्यान रखना। 212 का लेवल अगर मार्केट में ब्रेक हो जाता है मतलब करंट प्राइस से पूरा पूरा पंद्रह रुपये ऊपर, ये प्राइस अगर ब्रेक हो जाता है तो Natural Gas में एक रिवर्सल आ जाएगा और प्राइसेस काफ़ी स्पीड से ऊपर के लिए तैयार हो सकते हैं। 212 ये आपका लास्ट लेवल है जो आपको ध्यान रखना है। 212 ब्रेक हो गया मार्केट में, आप यकीन मानिए fresh high, fresh recent high के, के भी चांसेस बन जाएंगे। और अगर 212 नहीं ब्रेक होता, मार्केट नीचे रहता है, तो वापस उसके 188 तक के जाने के चांसेस अभी बने हुए हैं। 197 अभी इसका करंट प्राइस है, एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि 188 के आसपास इसे एक सपोर्ट मिल सकता है। बाकी उसके बाद देखेंगे कि और ज़्यादा फर्दर डाउन साइड के लिए मार्केट अपने आप को तैयार कर रहा है या नहीं कर रहा। 182 उससे नेक्स्ट एक प्राइस रहेगा। 182 भी अगर ब्रेक हो जाता है फिर, फिर और ज़्यादा डाउनफॉल में मार्केट चला जाएगा और फिर तो 160, 150 के भी लेवल्स हम चार्ट्स पे एक्सपेक्ट करेंगे। तो 188 सबसे पहला एक सपोर्ट प्राइस है जहां पर इसे सपोर्ट मिलने के चांसेस हैं। मार्केट अभी गिर रहा है, देखते हैं मार्केट को बीच में कहीं सपोर्ट मिलता है या फिर 188 पर ही मिलता है। 188 एक एक्सपेक्टेड प्राइस है जो शायद आने वाले दो दिन में मार्केट टच कर लेगा और उसके बाद देखेंगे फिर क्या करना है क्या नहीं करना। तो आप ध्यान रखिए 212 काफ़ी इंपॉर्टेंट लेवल रहेगा पूरे हफ्ते और नीचे में 188 का एक प्राइस है जो मार्केट में एक सपोर्ट दे सकता है। वहाँ पर बाइंग नहीं करनी है, वहाँ पर रिव्यू करेंगे सिचुएशन को कि मार्केट किस तरीके से, मार्केट की मूवमेंट को, मार्केट वहाँ से ऊपर जाने के लिए तैयार कर रहा है अपने आप को या फिर और ज़्यादा डाउन साइड के लिए कंसोलिडेट कर रहा है। तो दोस्तों ये था मेरा Natural Gas पे अभी का वीडियो। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें, शेयर करें, बने रहे मेरे साथ, देखते रहिए Market Report और हो सके तो मेरे चैनल को ज्वाइन भी करें। धन्यवाद।